नवंबर की अंतिन सब्ता से क्रिशी कानुनों का दिल्ली की सिमाव पर विरोध कर रहे किसानों का अंधोन आज अपने उनधश थ्रवे दिन में प्रवेश कर चुका है indeed जहां 26 जनवरी से पहले दिल्ली की तमाम सिमाव पर किसान अंधोलन अशानी से चल रहा था वही अब तमाम से माँ पर दिल्ली पुलिस द्वारा खी गई किले बंदी और खेरे बंदी से किसानों को जरूरी समान के लिए काफी जद्दो जहत करनी पड़ रही है हाला कि उनका होसला अब भी नहीं तूटा है और किसानों का कहना है कि जब तक उनकी मांगे नहीं मानी जाएंगी वह घर वापस नहीं जाएंगे आज सिर्फ शेना नेता संजय राओध भी किसाना अंदोलन का समर्थन करने गाजीपूर बॉर्डर पहुचेंगे किसान अंदोलन के चलते दिल्ली पूलिस ने आज भी गाजीपूर बॉर्डर बंद रखा है इस कारण सुभा पीक आवार में कई मार्गों पर वाहन का दबाओ बढ़ गया पूलिस ने गाजीपूर बॉर्डर बंद होने के चलते आनंद विहार, चिला, डियाएंडी, अपसरा, भोप्रा और लोनी बॉर्डर का इस्तमाल करने के सलहा दी दिल्ली के सिंदू, टीक्री और गाजीपूर बॉर्डर जहां किसानों का अंदोलन चल रहा है वहां बीते दो दिनों से पुलिस लगातार सुरक्षा विवस्था बढ़ाती जा रही है यहां कटेली तारे, बैरिकेटिंग, सिमेंट की बैरिकेटिंग, खाई खोदने से लेकर नुकीले सरीये भी जा रही है ताकि किसान और उनके ट्रेक्टर दिल्ली में प्रवेश्ट ना कर सके इनी खबरों और तस्वीरों के सामने आने के बाद कॉंग्रस के पूरवद्धिक श्राहूल गांदी ने ट्वेट कर सरकार पर निशाना सारते हुवे कहा कि बारत सरकार आप पुल बनाएए ना किद दिवार भाकियों की राष्टरी प्रवक्तर राकिस्टिक एत के आसों ने किसान अंदोलन को ऐसी मजबूती दी है कि उसके बाद से ही गाजी पर बॉर्डर पर ना सिर्फ किसानों के आने बलकि नेताओं के आने का सिलसरा भी तेजी से सुरू हो गया है इसी कड़ी में असिफ शेरा के नेता संजर राउट गाजी पर बॉर्डर पहुश कर किसानों से मिलेंगे और अनुलन को अपना समर्थन देंगे गंतंद दिवस पर दिल्ली में हुवे बवाल के बाद दिल्ली पुलिस ने हर्याणा दिल्ली सियम पर कड़े इंतजाम करने सुरू कर दिये हैं एक दिन पहले जहां दिल्ली पुलिस ने जाडोदा बॉर्डर पर कंक्रेट की तीन फुट चौड़ी और चार फुट उची दिवार बनाई थी वही अब टीकरी बॉर्डर पर सुरक्षा के लिहास सड़क पर नुकीले सरिये ठोक दिये गई हैं दिल्ली पुलिस ने आइंदजाम रवीवार की रात किये सिमाओं के बंद होने के बाद बहादुर गर से दिल्ली की और जाने वाले वाहन चालकों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है हरियाना सरकार द्वारा राजी में इंटरनेट सेवाएं बार बार बाधित किये जाने के खिलाप पंजाब हरियाना हाई कोट का दरवाजा खटखटाया गया संदीप सिंग्वान ने याची का दायर कर कहा कि 26 जन्वरी को किन सरकार ने सिंधू बॉडर गाजी पुट टीक्री मुकरबा चौक और नांगलोई के आसपास इंटरनेट सेवाओं को रोग दिया है इसी के तहट हरियारा सरकार ने 29 जन्वरी को एक आदेश के तहट राजी के 17 जिलों में मुबाइल इंटरनेट सेवाओं पर रोक लगा दी है जो अलग-अलग आदेशों के तहट अब तक जारी है याचिका में आरोब लगाया गया है कि सरकार इस तरह की कारवाई मौलिक अधिकारों के खिलाफ कर रही है सरकार के इस तरह की कारवाई मौलिक अधिकारों के खिलाफ है सरकार के इस कारवाई की कारण आम लोगों को नीजीवा वैपारिक तोड़ पर कठिनायों का सामना करना पड़ रहा है गिरो रिपोर्ट आई पिन गिरो रिपोर्ट आई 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 उन्हाई आई पिन जाई आई उन्हाई आई तोड़ रहा है